हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों, अगर जिस तरह आप मान लीजिए कोई फ़ोटो का अगर साइज उसका कम करना चाहते हैं तो उसको दोस्तों आप कैसे कर सकते हैं, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। मोबाइल में क्या होता है दोस्तों, आपको एप्लीकेशन भी मिल जाता है, उससे चाहे तो आप साइज को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों laptop में आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए बहुत सारे प्रक्रिया करना पड़ता है। इसमें दोस्तों वैसे तो सिस्टम में भी दिया रहता है, तो चलिए हम आपको सिस्टम वाला ही आपको बताते हैं। वो दोस्तों बिना किसी एप्लीकेशन का होगा और आप जल्दी उसको कर भी पाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम अपना जो है this PC open कर लेते हैं। यहाँ से कोई एक फ़ोटो जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम लोकल डिस्क ई में अपना एक फ़ोटो रखें। यहाँ पे देख सकते हैं ये फ़ोटो का साइज जो है वो एक एम बी जो है लगभग है। इसका दोस्तों हम अब साइज इसका कम करने वाले हैं। तो इसको दोस्तों सबसे पहले हमको ओपन कर लेना है। तो डबल क्लिक करके या फिर इस पर माउस से राइट क्लिक करके यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। इसके बाद दोस्तों हमको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं, ऊपर यहाँ पे आपको एक थ्री डॉट का एक बटन मिलेगा। सिंपली दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको रिसाइज इमेज का एक ऑप्शन दिखेगा। सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे दोस्तों हमने आपको पहले भी बताया था कि जो हमारा जो साइज है वो यहाँ पे जो है वो एक एम बी का लगभग ये फ़ोटो है। तब दोस्तों इसको हम यहाँ से अगर ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ पे दोस्तों माउस का कर्सर यहाँ पे आपको लेफ्ट वाले पे क्लिक करके यहाँ से आपको बढ़ा फिर या फिर घटा सकते हैं। जैसे हम इसको अभी वन पॉइंट यहाँ पे नाइन कर दिए, यहाँ पे नीचे जो है वो यहाँ पे आपको न्यू वाले ऑप्शन में आपको दिखेगा कि ये कितना साइज का बन रहा है। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ से फिर से इस पर माउस पे लेफ्ट क्लिक करके यहाँ से इसको अगर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, अगर फिर से इसको कम किए तो यहाँ नीचे यहाँ पे आपको देख सकते हैं ये पाँच सौ तेरह के बी का बन चुका है। अब इसको फिर से हम अगर और भी कम करना चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं ये दो सौ नवासी के बी का बन चुका है। इसको और हम कम कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये फ़ोटो का साइज जो है एक सौ छत्तीस पॉइंट छः के बी का बन चुका है। चाहे तो दोस्तों इसको हम पिक्सल में भी कर सकते हैं या फिर चाहे तो आप अपने हिसाब से इसको सेट भी कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है कि इसको पी एन जी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर चाहे आप तो इसको परसेंटेज में भी बदल सकते हैं कि जैसे मान लिया फ़ोटो का साइज कुछ ये रहेगा जो इतना आप उसको करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। हम दोस्तों मान लीजिए कि एक सौ छत्तीस के भी इसका करना चाहते हैं, जे पी जी ही फॉर्मेट में रखना चाहते हैं, तो इसको यहाँ पे दोस्तों आप सेव वाले पे जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ये पूछ रहा है कि कौन सा फोल्डर में जो है वो आपको यहाँ पे जो है वो ये फ़ोटो आप सेव करना है। तो हमको यहाँ पे दोस्तों जैसे मान लिया कोई एक फोल्डर है, जैसे यहाँ पे पी डी एफ नोट्स है, तो इसमें दोस्तों हम क्लिक करके यहाँ से हम जो है इस फाइल को यहाँ पे सेव कर देते हैं। सेव होते के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो है वो यहाँ पे लिख के आ जाएगा कि आपका जो फोटो है वो सेव हो चुका है। यहाँ से दोस्तों इस फोटो को हम कट कर देते हैं और कट करने के बाद यहाँ पे हम लोकल डिस्क ई में आ जाते हैं, जहाँ पे हमने दोस्तों जो फोटो है उसको सेव किया था। तो यहाँ पे पी डी एफ नोट्स में हमने दोस्तों फोटो को सेव किया था। अब दोस्तों इस फोटो को यहाँ पे देख सकते हैं, इसका जो साइज है वो एक सौ छत्तीस के बी का ही बना है। इसको हम चाहें तो दोस्तों ओपन भी कर सकते हैं, डबल क्लिक करके यहाँ से फिर से ओपन कर लेंगे। फोटो का देख सकते हैं दोस्तों साइज जो है वो कम हो चुका है और ज़्यादा दोस्तों आपको यहाँ पे उतना आपको लो क्वालिटी भी नहीं दिखेगा। क्वालिटी कम करने के बाद भी इसका जो है वो रेगुलेशन जो है वो ज़्यादा कम नहीं हुआ है। तो इस तरह से चाहे दोस्तों आप भी अपने laptop या फिर पीसी में उसको दोस्तों आप फ़ोटो का जो साइज़ है वो कम कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।